नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे माली से कि आप Bougainvillea में अगर फूल नहीं आ रहे, दो साल पुराना पौधा हो गया, एक दो बार फूल दे के ख़त्म हो गया, तो आप कैसे इसकी Repotting करेंगे, कैसे इसमें वापस में फूल लाएंगे। ये देखिए करीब ये दस से बारह इंच का गमला है, इसको अभी हम सोलह इंच के गमले में ट्रांसप्लांट करना देख रहे हैं। ये माली है, ये मुचीसा की नर्सरी है, बहुत बड़ी Bougainvillea की नर्सरी, ये एक्सपर्ट है Bougainvillea में फूल लाने के लिए। ये देखिए पौधे निकाले हुए हैं, यहाँ यहाँ और एक पौधा है, ये भी, इसमें भी फूल आना बंद हो गए हैं। अब इसको Repotting की ज़रूरत है। ये पुराना जो गमला है इसको हटा देना है और इसे प्लास्टिक का गमला हल्के से हाथों से उठाना पड़ता है, निकालना पड़ता है ताकि इसमें गमला जो है टूट नहीं जाए। अब ये निकालने के बाद इसको अब 16 इंच के गमले में ट्रांसप्लांट करेंगे। ये देखिए ये 12 इंच का गमला है और ये अब 16 इंच का गमला लाया गया है। प्लास्टिक का गमला है, नीचे छेद होना आवश्यक है ताकि पानी निकल सके। और ये देखिए यहाँ से निकाला जा रहा है, बहुत सावधानी से निकाला जा रहा है क्योंकि प्लास्टिक का गमला टूटने का बहुत डर रहता है, बहुत आसानी से टूट जाता है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि मिट्टी का मिक्सचर क्या होना चाहिए, कैसे ये लोगों ने मिट्टी बना रखी है। यहाँ पर ये जो मिट्टी आप देख रहे हैं, यहाँ पर मिट्टी छः महीने पहले बना रखे, इसमें मिट्टी है, वर्मी कंपोस्ट है, काउडंग कंपोस्ट है, उसमें सुपर फॉस्फेट दिया हुआ है और सरसों की खली कुछ दिया हुआ है, धान का चीटा दिया हुआ है, तो धान का तूस दिया हुआ है। इस तरह से चीज़ दे के इसको करीब छः महीना तक रखा गया है। छः महीने तक इसमें कुछ मुर्गी का लीटर भी है, जो मुर्गियाँ होती है उसका जो लीटर होता है वो भी तेरा दिया हुआ है। ये छः महीने में ये तैयार हो गया। अब ये जो मिट्टी है, ये मिट्टी लेके इन्होंने थोड़ा सा थोड़ा सा भरना है। कैसे इसे भरते हैं ये देखिए, माली लोग का एक्सपर्ट माली कैसे इसमें भरकर फूल आते हैं। एंड तक देखिए, आपको फूल भी दिखाऊंगा मैं कैसे इसमें फूल आते हैं। और ये देखिए, ये जो नीचे का जो पोर्शन है इसमें कुछ पत्थर के टुकड़े, गमले के टुकड़े इस तरह के दे के वो जो छेद है इसको थोड़ा कवर किया जाता है ताकि इसमें से मिट्टी नहीं निकल सके, पानी निकल सके लेकिन मिट्टी नहीं निकल सके। देखिए इस तरह इनका तरीका है, बिल्कुल माली से सीख लीजिए तरीका और ये आप अपनाइए और आप गारंटेड आपको अगर Bougainvillea में फूल आना बंद हो गया या फिर हर दो साल में आपका फूल आना बंद हो जाता है तो आपको इस तरह से Repotting करना है और ये पूरी जो है रूट बॉल निकालना है। रूट बॉल निकालने के बाद जितनी भी रूट्स है बाहर की एक्स्ट्रा रूट सारी काटनी है, मिट्टी भी हटा देनी है और जो फ्रेश मिट्टी है ये पूरी खाद समेत जो मिट्टी है ये हम डालेंगे इसमें। और ये देखिए ये थोड़ी मिट्टी नीचे भरी जा रही है। मिट्टी भरने के बाद ये जो रूट बॉल समेत ये जो नया पौधा है इस पौधे को हम डालेंगे और उसमें खाद क्या है ये जब बहुत ज़रूरी है, खाद भी डालेंगे इसमें। क्या खाद डाल रहे हैं अभी इसमें वो मैं दिखाता हूँ आपको, वीडियो आप एंड तक देखिए। इस तरह से देखिए करीब थोड़ा प्राइस चार पाँच इंच छः इंच तक मिट्टी भरा जाता है। और ये रूट बॉल को देखिए साइड से सारी मिट्टी हटा दी गई है रूट बॉल की, कुछ रूट्स भी हटा दी गई है। अब इसमें देखिए थोड़ा मिट्टी डालेंगे। मिट्टी डालने के बाद इसमें खाद क्या डालना है, खाद में क्या क्या मिक्सचर है ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये देखिए ये ज़रूरी है। और इसका जो है इसमें थोड़ा मिट्टी डालेंगे और खाद देखिए ये धीरे मिट्टी थोड़ा सा भरना है, इसमें मिट्टी भर लेते हैं। मिट्टी भरने के बाद इसमें खाद डाल रहे हैं। खाद डालने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या तकनीक आपको अपनानी है। और ये देखिए ये पूरा ये मिट्टी भरा जा रहा है। ऊपर से करीब चार पाँच इंच जगह खाली रख दीजिएगा।
और उससे क्या होगा आपका ऊपर की जो मिट्टी में उसमें टाइम टू टाइम खाद दे सकेंगे, पानी दे सकेंगे, क्योंकि हर महीने आपको खाद देना है। और ये देखिए ये खाद है, इसमें आपको 40 परसेंट सरसों की खली है 40 परसेंट सुपर फॉस्फेट है 10 परसेंट पोटास है और 10 परसेंट एन पी के सुफोला है 10 छब्बीस छब्बीस। और ये देखे देखिए कितना सारा दिया जा रहा है, तीन चार मुट्ठी भर देके इसको चारों तरफ जो है ये बीच में नहीं दिया जा रहा है, साइड में जो गमले के साइड में दिया जा रहा है, देके इसको फिटिंग कर दिया जा रहा है। उसके बाद एक मिट्टी का लेयर दे दिया जाएगा। देखिए अच्छी तरह से पैकिंग किया जाता है, जहाँ पर एयर पॉकेट नहीं रहे, मिट्टी के अंदर एयर पॉकेट नहीं रहे, इस तरह से देखिए भर दिया गया है। इसके ऊपर सिर्फ एक बार और एक बार मिट्टी भर दिया जाता है, फिर उसमें पानी डाल के इसको केयर किया जाता है। और ज़्यादा कुछ नहीं, महीने में एक बार ये खाद आपको दिया जाता है इसमें। और ये आ, एक महीने बाद देखिए इसमें नए नए पत्ते आ जाएंगे। और नए नए पत्ते आने के जो जो साइड्स के ब्रांचेस है ये काटेंगे, कैसे काटेंगे ये वीडियो में देखिए आप कैसे साइड से काटा जाता है, उसके बाद कैसे इसमें से फूल लिया जाता है। ये देखिए आप इस तरह से पैकिंग कर दिया गया है। अब इसमें क्या करना है, इसको अच्छी तरह से झाड़ी से पानी देना है, पूरा पानी दे के, ये पानी देने का भी तरीका दिखाता हूँ। पूरा पौधे को नहला के पानी देना है। ये देखिए यहाँ पर रखा जा रहा है पौधे को। और इस बार इसमें पानी देने का एक तरीका है कि ऊपर से आप पानी दीजिए और एक बार पूरा पानी देने के बाद आप तीन चार दिन इसको ऐसे ही रख देना पड़ता है। तीन चार दिन ऐसे रख देने के बाद जब सूख जाता है फिर धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी इसमें दिया जाता है। देखिए इस तरह से पूरा पौधे का नहला के अच्छी तरह से मिट्टी में पानी दिया जाता है। इसको सेमी शेड में रखा जाता है और कुछ दिन बाद इसमें जब ये सूख जाता है मिट्टी तब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी कम कम करके पानी देना जाता है। खूब बहुत जल्दी इसमें फूल आ जाएगा। और ये देखिए इस तरह से ब्रांचेस आ जाते हैं दस पंद्रह दिन में। और साइड्स के जो ब्रांचेस है ये एक्स्ट्रा ब्रांचेस ये काट के इसको शेप में लाया जाता है, क्योंकि आपका पौधा एक एक टहनी अलग अलग दिशा में जाती है तो ये आपका जो शेप है पौधे की शेप है ख़राब हो जाती है, तो फूल भी अच्छे नहीं लगते। तो इस तरह से देखिए एक्स्ट्रा जो ब्रांचेस ये काट दिए जाते हैं। दस पंद्रह दिन बाद जो जो नए नए पत्ते नए नए ब्रांचेस आते हैं इसको काट दिया जाता है। काट के एक डोम शेप दे दिया जाता है। डोम शेप देने के बाद ये देखिए ये शेप आ गया है। अब ये देखिए कुछ दिन बाद ये पूरा फूल आने लगता है। एक महीने में ये पूरा फूल आ जाता है और दो महीने में देखेंगे इसमें पूरा गमला जो है फूलों से भर जाएगा। ये इतना तरीका है और एक एक महीने में आपको खाद देना है, टाइम टू टाइम कमती पानी देना है और आपको बहुत अच्छा रहेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। आप चैनल।